अब मैं रिक्वेस्ट करूंगा सर वाइस एड्मिरल साहब से कि सर सुना है कि जी आप आएं सचाई की तरफ आएं अब क्वेस्टन यह है कि इस्टाबलिश्मेंट जुडिश्री और पॉलिटिकल क्लास लाजली जब लोग ओवर सिंप्लिफाय करते हैं वो कहते हैं जी ठीक है डालॉग होना चाहिए टूथ यंड रिकॉंसिलेशन होनी चाहिए तब वो कहते हैं जी ठीक है लेक्स फॉलो दॉ कॉंसिटिशन सब कुछ ठीक हो जागा कोई मसला ही नहीं है जीए पर नेक्स गवरन्मेंट में जीए घीक है पर दिस गवरन्मेंट वो इनके उपर टुस्ट है सो आम आदमी समझता है कि मैं क्यों पैसे दो इनको मैं क्यों टेक्स जमा करा हूँगा तो हम फिर सारा टाइम अगर बाइर से पैसे लेते रहे तो वो तो हम ले ही रहे हैं और इतने सालों से सो हाँ तो विन ट्रस्ट एंड फिर इसमें थोड़ा हमें लाइटन करें सब्सक्राइब कि और आपने ख्याल में जो एक्सिस्टिंग हमारे पास स्ट्रक्चर्स हैं जो जो रूल्स रेगॉलेशन हैं या आई है आप इंडिविज्जियल का ओथ देख लें वो बाउंडरीज बिल्ड कुल क्लिर्ली डिफाइन करते हैं तो हमें सिर्फ उस बाउंडरीज में रह के और अपना काम जो है और यह सिर्फ इसमें क्या करते हैं एक नियत की बात और एक एक्शन की बात के भी सब मिलके यह फैस्टा कर लें कि जो जो हमारी बाउंडरीज आईन ने डिफाइन की हैं उसके अंदर हम रहके काम करेंगे और अगर हम कोई अमेंडमेंट चाहते हैं या कोई ऐसी चीज़ को नई चीज़ लाई तो मेरा अपन ख्याल है कि पहले इमिजेट चीज़ों को अड्रेस करके और फिर इसको एवाल्व होने दे हमें री स्ट्रक्चरिंग की जुरूत है गोवर्नर्स स्ट्रक्चर में भी और जैसे उन्होंने का मौशरती मेरे मैं बिलकुल उन से अग्री करता हूं कि हमें जो अप्रोच है व सोशो पॉलिटिकल और सोशो एकनॉमिक होने चाहिए सोशल अपरोच चाहिए ताकि जो आम पब्लिक का ट्रस्ट और आम पब्लिक की लिंक टू दे स्टेट जो है उनको एक स्टेक होल्डर जब तक आपने ही बनाएंगे उस वकर तक उनकी पार्टिसपेशन चाहे वो टेक चाहिए वो इंटरेनल सेक्यूरिटी है चाहिए वो डिवलेपेंट है वो उसको मश्बूत करने की जुरूरत है बिलकुल क्योंकि मैं समझता हूं कि हम 75-80 साल होने वाले हैं और मॉस्ट तो हमें एक स्टेक्यूरिटी स्टेट हमारा स्ट्रेटिक कल्चर एक स्टेक्यूरि तो मेरा ख्याल है कि हमें जो दूसरे मसाइल हैं चाहिए वो इसादी हैं चाहिए वो पुलिटिकल हैं चाहिए वो उनके लिए हमें रिसोर्सेज नैशनल रिसोर्सेज जो हैं वो उस तरफ डैवेट करने चाहिए ताके हम जो है एक ऐसा इसा इसलाही मौशरा और एक ऐसा म जो के पाकिस्तान से मुभबत करता हूँ और उसमें स्टेक होल्डर महसूस करता हूँ एक बात की गए एक human resource की brain drain की बात की देखें जो इंडिया की rise of India and rise of China is largely attributed in a significant way to the non-resident Indian and non-resident Chinese तो एक और फिर हम कहते हैं के जी जो political muscle है Indian diaspora का west में वो देखें कहां से कहां जाते हैं यह वाला जो process है brain drain का यह हम reverse नहीं कर सकते हैं मैं इसको as opportunity देखता हूँ with the aging population in the west and need for skilled manpower in Japan, in Korea, in Australia, in Canada यह होगी और हमारे पास तो जरूरत इस समर की है कि हम इस को एक opportunity बनाएं और हम चुके हमारे पास माशाला अफ्रादी कुवत की कमी नहीं है तो हम ऐसा ऐसी policy बनाई है ऐसा काम करें कि जो ना सिल हमारे डायस्पोरा में इजाफा हो बलके वो पुरी तरह मीट करें और जो स्पेर लोग हो वहाँ जा सकें और इवेंचली एक long term process होगा कि आप तीन-चार साल में हम ऐसी opportunities local create करें कि जो लोग बाहर गए हैं वो यहां आके काम कर सकें तो उसके लिए एक मरबूत strategy की जरूरत है बाकी रागी बात क्या करते हैं grand national dialogue की और तो यह slowly and a slow process है इसको आप दो साल तीन साल में time bound करके और एक plan बनाके आप slowly and gradually I am a firm believer कि जो जो जिसका part of ship है वो उसी में excel करें और उसको और वो national cause की तरफ contribute करें हम कोई यह जो निजाम होता हो जो dysfunctional निजाम है जो के जिसमें एक pillar heavy है यह overbearing है यह दूसरा week है तो यह long term पे नहीं चाठ सकता है तो मैं बलकुल agree करता हूं कि हमें एक ऐसे structure की जरूरत है जिसमें मौशरती तोर पे जो लोग हैं वो हमारे साथ connected हो रहागी बात tax collection की और दूसरी बात उसमें जो number one requirement है हमारी जो हमारा जो expenditure है यानि के हम कमाते अगर 10 रुपे हैं तो हमारा expenditure जो है वो 80 रुपे although के हमारे कमाने की capacity भी 10 रुपे से बढ़के tax collection जो जी टीप रेशो जो है वो अगर 15% पे आजे तो हमारी 80 रुपे हो जाएगी लेकिन हमें government का size और government के जो extravagant style है उसको if nothing else optics के लिए हमें उसको बहुत जरूरी है कि हम अपने expenditures वहां करें जहां necessary हैं और हम spend thrift ना हो जो कि हम कई सालों से वो है तो again fundamentals हमारे strong है क्योंकि we have almost hit the rock bottom so if we put our act together तो हमारा रास्ता या की तरफ वह उपर ही की तरफ हो सकती है तो हमारी economy में elasticity है हर sector में efficiency बढ़ाने से हम अपनी GDP को I am convinced के पांच सालों में double से ज्यादा कर सकते हैं for sure चाहिए वो agriculture sector हो चाहिए वो human resource हो और फिर आज कल मैं अक्सर यह कहता हूं कि जो disruptive technologies हैं जिसमें आपको human capital चाहिए और skill based चाहिए वो हमारे पास एक huge opportunity है और वहां यहां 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 एक बाकी सेक्टर में जरुएत है हमें हमें human resource में invest करके हम उनको इतना capable बनाएं कि वो एक हमारी industry की तोर पे जो है वो मुल्की ना सिर्फ खित्मत करें बलके मुल्की progress में अपना पूरा पूरा हिस्सा दाने